आज मैं आपको खील का नमखीन बनाना बताती हूं कैसे बनाया जाता है यह खाने में बहुत टेस्टी लगता है आप इसको इजली घर पर बना सकते हैं इसके लिए किसके चीजों की जरूत पड़ेगी पहले मैं आपको यह बता देती हुए देखिए यह खील लिया मैंने यह दिखाओ का आपने के दीवाली पर घरों में आती है जिससे पुजा की जाती है यह वही वाली खीले मैं इसका नमखीन बना के बताऊंगी और यह नमखीन खाने में बहुत टेस्ट है लगता है एक टेबल स्पून ओल एक कप मुफली मुफली आप अपनी टेस्ट के इंसर क पूमक और मिर्च आपके टेस्ट के अंसर इसके अंदर डाल सकते हैं आपको बनाना बताते हैं उसे कैसे बनाते हैं पिर उपिमयने गैस पे कड़ाइ रख दियां अब मैं इसमें ऑफनी देती हूं यह ओए गरम हो जाएगा तरहाएगा तब दो कि अन्दर धालोंगी कि यह एक गरम हो गया है अब मैं मीश्य क्यान पर इसको भूपलियों को मैं भूह ये इस तरीकेसे चलाते हुए मुफलियों को हमें बूलना है इन मूफ्यों को सुलोगेस पर हमें बुनना है नहीं तो यह मूफ्य है चल जाएंगी और इसको इसी तरीके से चलाते हुए आपको पुनना है इसको देखिए मूफ्यां बुन गई है इसमें आवाज भी आना सुलो हो गए अंधर मैं इसमें करी पते जो ठेको डाल देती हूं जिसा वह भी पुंजाएंगे देखिए करी पते भी बुनना है इसके अंदर अम मैंने गयास को शुलोग कर दिया है फ्रकुरण अम मैं इसमें मसाले डालंगी रहा कि मिर्च के अंधर डालने हल्दी पाउडर नमक चाट मसाला अब इसको मैं मिक्स कर देती हूं बस हमें मसालों को बहुत हलका सा बुनना है मसाले बुन गए हैं अब मैं इसमें कील डाल देती हूं यह और इनको इस तरीके से चला देती हूं और इसको जब तक मूनना है जब तक कि यह क्रिस्पी ना हो जाएं यह नमकिन खाने में बहुत टेस्टी लगता है वैसे तो बच्चे या कोई भी खील खाना जादा पसंद नहीं करता अगर आप यह नमकिन बना लेंगे तो सभी बहु आप वैसे भी नमकिन खाने के इच्चा है आप इसको बना के खा सकते हैं इसे 15-20 दिम के लिए एयर टाय डूब्बे में भरके रख सकते हैं आपकी जब भी खाने के इच्चा है तब आप इनको लिकाल करके आप खा सकते हैं देखिए इसको मैं चलाते हूँ इसी टेप से अब देखिए यह नमकिन मेरी प्रिस्पी हो गई है अब मैं गैस को आफ कर दो कि देखिए कितना अच्छा नमकिन बनके तयार हुआ ओफट एफट बनके तयार हो जाता है यह अब मैं इसको निकाल लेती हूँ कि देखिए कितना अच्छा नमकिन मन के तयार हुआ अगर यह आपको पसंद आता है तो आप दूसरों के साथ भी शेयर कीजिए और मेरे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब करना ना बूले मैं नेस्ट वीडियो लेकिए आपके सामने फिर उपस्तित होंगी जब तक के ल